Hello, welcome to Chinmayi cakes and classes. Free basic to professional cake series में आज हम फिफ्थ नंबर का प्रीमियम केक फिलिंग बनाएंगे। तो इसके लिए पहले तो हमें स्पॉन्ज बनाना है। तो हमारे एक सब्सक्राइबर है कंचन जी, कंचन मैम के ऑन रिक्वेस्ट पर, ऑन डिमांड पर हमने एक थोड़ा सा अलग स्पॉन्ज आपके साथ शेयर किया है। ये बिल्कुल बेकरी स्टाइल है। अगर आप ये सिर्फ स्पॉन्ज भी खाओगे ना तो भी वो बहुत टेस्टी लगेगा। हमारे सीरीज़ में अलग-अलग टाइप के केक फिलिंग है, उसी के साथ अलग-अलग स्पॉन्ज की रेसिपीज़ आपके साथ शेयर की गई है और इसी के साथ बहुत ही बढ़िया डेकोरेशन आपके साथ हमने शेयर किया है। तो चलिए देखते हैं ये bakery style sponge कैसे बनता है। तो इसके लिए पहले तो हमने एग लिए हैं, दो एग हमें यहाँ पर चाहिए। उसमें हम ऐड करेंगे 25 ग्राम वाटर। ये आधा किलो स्पॉन्ज की रेसिपी है। यहाँ पर हम केक जेल भी यूज़ करेंगे। 9 ग्राम हम केक जेल यूज़ कर रहे हैं। जब भी आप केक जेल यूज़ करो तो केक जेल बिल्कुल रूम टेम्परेचर पे होना चाहिए, बिल्कुल भी ठंडा नहीं होना चाहिए। तो चलिए इसके बाद इसमें ऐड होगा वैनिला एसेंस। 10 एम एल यहाँ पर वैनिला एसेंस यूज़ करना है। Then हम यहाँ पर यूज़ करेंगे वैनिला केक प्रीमिक्स। तो आधा के जी केक के लिए हम 150 ग्राम वैनिला प्रीमिक्स यूज़ करेंगे। अब हमें पहले तो बीटर से अच्छे से इसे थोड़ा सा मिक्स करना है, उसके बाद बीटर हम स्टार्ट करेंगे। स्टार्ट में हम बीटर का स्पीड बिल्कुल स्लो रखेंगे, मतलब स्लो स्पीड पर ये वन मिनट तक बीट होगा। जो आपको यहाँ पर साइड्स में दिख रहा है वो आपको बीटर स्टॉप करके वो आपको अंदर की तरफ लेना है ताकि पूरी तरह से केक प्रीमिक्स अच्छे से बीट हो जाए। देखिए हमें यहाँ पर वन मिनट तक इसे स्लो स्पीड पर बीट करना है। उसके बाद साइड में जो लगा है वो हमने अंदर की तरफ ले लिया, मतलब इकट्ठा किया। Then हमें बीटर का स्पीड हाई रखना है। हाई स्पीड पर आपको ये बैटर तीन मिनट तक बीट करना है। जब तक वो फ्लफ़ी बन जाए तब तक तीन मिनट गुजर जाते हैं, मतलब तीन मिनट में ये अच्छे से फ्लफ़ी बन जाता है। देखिए आप यहाँ पर दूसरा मेथड भी यूज़ कर सकते हैं, मतलब जैसे कि देखिए एग लेना है, वाटर लेना है, केक जेल लेना है एंड इसेंस लेना है, मतलब वैनिला इसेंस लेना है। ये चार चीज़ें आप मिक्स करो। तो पहले तो अच्छे से बीट कर लेना। जब ये फ्लफ़ी बन जाए तो धीरे धीरे केक प्रीमिक्स ऐड कर लेना, लेकिन वो आपको कट एंड फोल्ड मेथड से पहले तो मिक्स करना पड़ता है, उसके बाद बीटर से थोड़ा सा ही बीट करना पड़ता है। ये प्रोसीजर हम सेकंड मेथड में यूज़ कर सकते हैं।
मैं वैसे भी आपको एक बैटर बना के नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर दिखाऊंगी। मतलब यहाँ पर दो मेथड से आप बैटर को बीट कर सकते हैं। पहला तो जो है वो हम दिखा रहे हैं कि पूरा एक ज-, एक ही साथ मिक्स करो और बीट करो। दूसरा ये है कि ड्राई इंग्रेडिएंट्स सेकेंड टाइम, मतलब ड्राई इंग्रेडिएंट्स बाद में मिक्स करना। पहले तो वेट इंग्रेडिएंट्स आपको अच्छे से बीट करना है, उसके बाद ड्राई इंग्रेडिएंट्स आपको मिक्स करना है। और ये जो हमने मेजरमेंट लिया है वो हाफ के जी केक जब आप बनाना चाहते हो उसके लिए ये मेजरमेंट है। अगर आपको वन के जी का केक बनाना है तो आपको फोर एग लेने होंगे, फिफ्टी ग्राम वाटर लेना होगा, केक जेल आपको लगभग एटीन ग्राम लेना होगा। मतलब जितनी भी क्वांटिटी हम, मतलब जितने भी इंग्रेडिएंट्स हमने यूज़ की है उसकी डबल क्वांटिटी करो तो आपका वन के जी का केक बन के तैयार होगा। और अगर आप यहाँ पर ड्राई फ्रूट्स भी ऐड करना चाहते हो तो भी आप ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर सकते हो। जिन्हें क्रीम पसंद ही नहीं है, जो लोग स्पॉन्ज खाना ही पसंद करते हैं, उनके लिए आप ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हो। लेकिन अभी हमारा एक इंग्रेडिएंट इसमें ऐड करना बाकी है। जब आपका बैटर अच्छी तरह से फ्लफ़ी बन जाता है तब आप ऑयल ऐड करोगे, रिफाइंड ऑयल। यहाँ पर मैंने लिया है एट ग्राम रिफाइंड ऑयल। ये बहुत बढ़िया ट्रिक है। आप एक साथ सारे इंग्रेडिएंट्स मिक्स कर सकते हो, लेकिन आप तभी ऑयल नहीं मिक्स कर सकते। जब तक आपका बैटर फ्लफ़ी नहीं बन जाता तब तक आप रिफाइंड ऑयल बिल्कुल भी नहीं इसमें ऐड करेंगे। जब बैटर फ्लफ़ी बन जाएगा तो आप उसमें रिफाइंड ऑयल एट ग्राम ऐड कीजिएगा। उसके बाद थोड़ा सा ही बीट कीजिएगा, थोड़ी देर बाद बीट करना स्टॉप कीजिएगा। लगभग हमें ये बैटर बीट करने में चार मिनट का टाइम लगा है। अब हमने एक टिन लिया है, ये छः इंच का टिन है। उसमें मैंने ऑडी का इको बेक पेपर डाल दिया और ये बैटर इसमें पोर कर लिया। अब हम इसे आधा घंटा एक पतीले में स्लो फ्लेम पर आधा घंटा इसे बेक करेंगे। अगर आप ओ टी जी यूज़ कर रहे हो तो वन एटी डिग्री पर आप पहले तो दस मिनट तक अवन प्री हीट कर लीजिए, उसके बाद वन सिक्सटी डिग्री पर आप इसे आधा घंटा बेक कीजिएगा। अगर आपका अवन ऑटोमेटिक नहीं है तो आप मोस्टली लोअर कॉइल यूज़ कीजिएगा। लोअर कॉइल पर बहुत ही बढ़िया केक बेक होता है। देखिए आधा घंटा हो चुका है, हमारा केक अच्छी तरह से बेक हो चुका है। एक्चुअली अभी थोड़ा सा गर्म है ही, लेकिन मुझे थोड़ी सी जल्दी है इसलिए मैंने डिमोल्ड कर लिया। तो पहले तो साइड से हमने उसे अच्छी तरह से डिमोल्ड कर लिया। यहाँ पर देखिए कितनी अच्छी तरह से हमारा केक बेक हो चुका है और बहुत ही बढ़िया इसका टेक्सचर भी है। और मैं आपको दिखा दूँ ये कितना स्पॉन्जी बना है।
और इसका प्रूफ भी आपको दिखा देते हैं कि किस तरह से, मतलब जिस तरह से आप चाहो उस तरह से इसे फोल्ड कर सकते हो। ये इतना फ्लफ़ी, इतना स्पॉन्जी बना है, जैसे कि कॉटन होता है उसी तरह से ये इतना स्पॉन्जी बन चुका है। ये बिल्कुल market style, bakery style sponge है। आशा करती हूँ कि कंचन जी की जो रिक्वेस्ट थी, डिमांड थी, वो मैं पूरी करने में कुछ हद तक कामयाब हो चुकी होगी। ये उनसे ही प्रमाण मिलना चाहिए कि उन्हें जैसा चाहिए था वैसा स्पॉन्ज बना है या नहीं, लेकिन मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की है। इस स्पॉन्ज की रेसिपी मैं अपने हर एक व्यूअर, हर एक सब्सक्राइबर और हर एक होम बेकर को डेडिकेट करना चाहूँगी, क्योंकि हर एक की डिमांड होती है कि उन्हें मार्केट जैसा bakery style sponge चाहिए। तो हमने यहाँ पर बिल्कुल मार्केट जैसा स्पॉन्ज बनाया है। हमारे सीरीज़ के नेक्स्ट वीडियो में हम इसी स्पॉन्ज को एक बहुत ही बढ़िया केक फिलिंग देंगे, जो कि बिल्कुल प्रीमियम क्वालिटी केक फिलिंग होगा। तो चलिए अब मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में एक प्रीमियम क्वालिटी केक फिलिंग के साथ। तब तक के लिए bye bye, thank you so much. और आपको कुछ भी क्वेरी हो तो आप कमेंट बॉक्स में सेंड कीजिए, अदरवाइज़ मुझे व्हाट्सएप भी कर सकते हो। आपकी हर एक क्वेरी सॉल्व करना ये मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो थैंक यू सो मच।